तो फायर ट्यूब BOILER का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल है LOCOMOTIVE BOILER. First of all हम ये समझते हैं कि आखिर लोकोमोटिव क्यों कहा जाता है इसे। तो देखिए, जो हम रेलवे में जो ट्रेन देखते हैं तो ट्रेन का जो सबसे फर्स्ट बोगी होता है जिसे हम इंजन कहते हैं, एक्चुअल में वो इंजन नहीं, वो एक लोकोमोटिव है। और engine is the part of locomotive, engine उसका एक पार्ट है, सही मायने में उसका नाम लोकोमोटिव है। तो इस कैसे ये जो LOCOMOTIVE BOILER होता है, एक्चुअल में ये एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करने के लिए ये जनरली यूज होता है। इसीलिए जब हमने फायर ट्यूब BOILER और वाटर ट्यूब BOILER में जब हम डिस्कस कर रहे थे, कंपैरिजन पढ़ रहे थे, तो वहां पर हमने ये बात देखा था वहां पर कि जो फायर ट्यूब BOILER होते हैं, जिसका एग्जांपल LOCOMOTIVE BOILER भी है, उनकी कैपेसिटी भी कम होती है और उसकी हाइट ऑफ चिमनी का जो हाइट होती है वो भी कम होती है। उसकी वजह का आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं कि LOCOMOTIVE BOILER जो कि एक फायर ट्यूब BOILER है किस तरीके से वर्क करता है। अगर हम इस फिगर में देखें तो इस फिगर में एक्चुअल में इस फिगर को तीन पार्ट में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट पार्ट अगर देखा जाए तो सबसे लेफ्ट का जो कंपार्टमेंट है, चैम्बर है, वो सबसे लेफ्ट का चैम्बर ये रहा। और इस लेफ्ट के चैम्बर की बात की जाए तो इस लेफ्ट के चैम्बर को हम कहते हैं फायर बॉक्स। उसके बाद जो मीडियम का चैम्बर होता है उसे कहते हैं शेल, और जो राइट चैम्बर होता है राइट सेक्शन का उसे कहते हैं हम स्मोक बॉक्स। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस कंबशन चैम्बर का, जहां के कंबशन होता है फ्यूल का। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ फायर ब्रिक आर्क लगा हुआ है और उसके नीचे एक बना हुआ है ग्रेट। तो अगर इस ग्रेट की बात की जाए तो ये जो ग्रेट होता है, ये जो ग्रेट है, ग्रेट पे ही क्या होता है, फ्यूल का कंबशन होता है। और कंबशन के बाद जो फ्यूल होता है वहां पर कंबशन हुआ, अब इससे क्या होगा, हॉट फ्लू गैसेस जनरेट होंगी। ये हमारे पास ग्रेट है, इस ग्रेट से क्या होगा, इस ग्रेट के ऊपर फ्यूल का कंबशन होगा, यानी कोक वगैरह का, कोयले का। और कंबशन के बाद जो हॉट फ्लू गैसेस होंगी, उन हॉट फ्लू गैसेस को हमें ट्रांसफर करना होता है इस मिडिल पोर्शन में, इस एरिया में, शेल के एरिया में। तो इस शेल के एरिया में उसे भेजने के लिए हम यूज करते हैं फायर ब्रिक आर्क का। तो इस फायर ब्रिक आर्क का हम यूज करेंगे for the providing the motion of hot flue gases from this combustion chamber to shell. तो इसकी तरीके से जैसे हम एक हॉपर का यूज करते हैं एक हवा को एक तरीके से दूसरी जगह ले जाने के लिए, ट्रेवल कराने के लिए, तो ये यहाँ से देखिए यहाँ पर एरो बना हुआ है, इस एरो के जरिए से ये शो किया गया है कि हॉट फ्लू गैसेस यहाँ से ट्रांसफर होकर के शेल के बीच में जा रही है, शेल के एरिया में जा रही है। और इस अगर फायर बॉक्स इस कंबशन चैम्बर की बात की जाए तो इसमें फायर होल होते हैं और इसको ऑक्सीजन प्रोवाइड करने के लिए हमारे पास सेकेंडरी एयर और प्राइमरी एयर की जगह होती है। और उसके साथ साथ इसमें एक ऊपर लगा होता है सेफ्टी वॉल कि कभी इसमें आ, कुछ प्रॉब्लम होने पर सेफ्टी वॉल ओपन हो सकता है। अब ये जो हॉट फ्लू गैसेस यहाँ से कंबशन के बाद ये जो ट्रांसफर हो इस साइड में शेल के एरिया में, तो शेल के एरिया में जाकर के अब ये क्या करती है, इस ये जो BOILER के जो ट्यूब्स हैं लॉन्ग ट्यूब, ये जो पोर्शन है लॉन्ग ट्यूब, इस लॉन्ग ट्यूब के अंदर क्या करते हैं वो अंदर फ्लो करने लगते हैं। तो ट्यूब के अंदर होता है हॉट फ्लू गैसेस और उसके सराउंडिंग में बाहर की तरफ यहाँ पर वाटर फील्ड होता है। ऊपर ड्रम लगा हुआ है तो यहाँ पर पूरे एरिया में क्या होगा, वाटर फील्ड होगा और इस वाटर को हीट ट्रांसफर होगा फ्रॉम this tube. Tube के अंदर हॉट फ्लू गैसेस हैं, देखिए ये ट्यूब के अंदर यहाँ पर हॉट फ्लू गैसेस आई हुई हैं। तो अब हीट ट्रांसफर हुआ फ्रॉम ट्यूब टू वाटर। अब जो उस वाटर को हीट ट्रांसफर हुआ वो, वो वाटर स्टीम में कन्वर्ट होकर के ऊपर इस डोम में क्या होता है, कलेक्ट होने लगता है। अब इस डोम में जब जो स्टीम कलेक्ट हुआ वो स्टीम एक्चुअल में वेट स्टीम है। वेट स्टीम का मतलब हुआ इसमें वाटर के पार्टिकल्स ज्यादा हैं और जब वाटर के पार्टिकल्स ज्यादा होंगे तो यहाँ पर उसमें पावर के कम होगा और इससे इरोजन भी बढ़ेगा। तो बेसिकली इस वेट स्टीम को हम इस पाइप के थ्रू आगे भेजते हैं और इस पाइप के थ्रू आगे भेजने के बाद अब देखिए आगे जाने पर यहाँ पर कई सारी छोटी छोटी पाइप इसी बड़े पाइप में क्या है, कनेक्टेड है। तो बेसिकली ये जो वेट स्टीम है इस छोटे वाले पाइप से इसके अंदर पाइप के अंदर चला जाता है। तो बात समझिएगा, जो नीचे का जो पाइप्स थी इनके अंदर हॉट फ्लू गैसेस हैं और उसको ऊपर की जो पाइप्स हैं उसके अंदर वेट स्टीम है। अब ये वेट स्टीम क्या करता है, इस पाइप के अंदर रोटेट करता है। अब आपको पता ही होगा कि यहाँ से हॉट फ्लू गैसेस इधर आई थी, तो उन हॉट फ्लू गैसेस के थ्रू क्या है, वो हीट ट्रांसफर होने लगता है इन वेट स्टीम को, और वेट स्टीम को जब हीट ट्रांसफर होगा तो वो वेट स्टीम कन्वर्ट हो जाएगी हमारी सुपर हीटेड स्टीम में।
अब जब सुपर हीटेड स्टीम में कन्वर्ट हो गई तो अब हम इन स्टीम को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। इस स्टीम को यूज करने के लिए हमने कहाँ भेजा उसे देखिए, इस रेड वाली पाइप के थ्रू आपको दिखाया गया है कि ये जो रेड वाली पाइप है, रेड वाली पाइप, इस रेड पाइप के थ्रू इसे ट्रांसफर किया जाता है सुपर हीटेड स्टीम को एक स्टीम इंजन में, जिसमें सिलेंडर और पिस्टन का अरेंजमेंट शो किया गया है। तो यहाँ पर इस LOCOMOTIVE BOILER में ही हमने देखा किस तरीके से कंबशन के बाद हॉट फ्लू गैसेस को इस ट्यूब के अंदर भेजा गया और फिर इस ट्यूब के थ्रू जो हीट का ट्रांसफर हुआ वाटर को, वाटर कन्वर्ट हुआ वेट स्टीम में, वेट, वेट स्टीम में कलेक्ट हुआ ये डोम में, और फिर ये पाइप के थ्रू गया इस छोटे वाले पाइप में, पतले पतले पाइप में, जहां पर इसका कन्वर्जन हुआ from wet steam to super heated steam, और फिर इस सुपर हीटेड स्टीम को इस रेड पाइप के थ्रू हमने इस, इस जो है इंजन में भेज दिया, जहां पर इसका वर्क डन हमें मिल रहा। अब थर्ड जो लास्ट चैम्बर देखा जाए तो इस चैम्बर की बात करते हैं। इस चैम्बर में क्या होता है कि ये जो हॉट फ्लू गैसेस इस पाइप के अंदर थी वो क्या करेंगे, हीट ट्रांसफर के बाद स्मोक के फॉर्म में होगा। इस स्मोक को क्या करना होगा, हमें बाहर निकालना होगा। अब एक बात समझिएगा, आप अक्सर कहीं पर भी ईंट के भट्टे देखेंगे या फैक्ट्री देखेंगे तो आप एक लॉन्ग चिमनी देखते हैं, लंबी चिमनी। लंबी चिमनी इसलिए लगाते हैं, अच्छी खासी हाइट लगाते हैं ताकि यहां पर क्या हो, ड्रॉट प्रोड्यूस हो। ड्रॉट, अब ये आपके लिए नया वर्ड है। ड्रॉट क्या होता है? ड्रॉट बेसिकली, अ, क्या होता है, एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करता है चिमनी के बाहर और जहां पर स्मोक बॉक्स एरिया है वहां पर। प्रेशर डिफरेंस क्यों क्रिएट किया जा रहा है, प्रेशर डिफरेंस क्यों क्रिएट किया जा रहा है, उसकी वजह यह है कि जब प्रेशर डिफरेंस क्रिएट करेंगे तो वहां पर फ्लूइड का फ्लो होगा, और कौन सा फ्लूइड का हमें फ्लो कराना है, वहां पर स्मोक यानी धुएं का फ्लो कराना है। तो यहां पर प्रेशर का डिफरेंस क्रिएट होना बहुत जरूरी है ताकि वहां पर ड्रॉट प्रोड्यूस हो, ताकि वहां से जो स्मोक है वो इजीली बाहर जा सके। अब चूंकि ये एक LOCOMOTIVE BOILER है और ये ट्रेवल करता है तो यहां पर आप लॉन्ग चिमनी नहीं लगा सकते। तो यहां पर क्या होता है, एक शॉर्ट चिमनी होती है, छोटी सी चिमनी होती है। अब जाहिर सी बात है जब छोटी चिमनी है तो यहाँ पर प्रेशर डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ। मैं आपको आगे अभी चैप्टर में पढ़ाऊंगा कि किस तरीके से ड्रॉट प्रोड्यूस किया जाता है। मैंने एक ब्रीफ में सिर्फ एग्जांपल दिया है, आपको इंट्रोडक्शन दिया है। तो यहाँ पर जब चिमनी छोटी होगी तो रिक्वायर्ड ड्रॉट प्रोड्यूस नहीं होगा, और जब रिक्वायर्ड ड्रॉट प्रोड्यूस नहीं हुआ तो यानी कि प्रेशर डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ। इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पर एक मैनुअली अरेंजमेंट करना पड़ता है।
मैनुअल अरेंजमेंट ये करना पड़ता है कि जैसे इस स्टीम से हमने इस इंजन को चलाया तो इससे भी तो एग्जॉस्ट निकलेगा, उसमें जो पावर होगी उसको हम यूज करेंगे इस स्मोक को बाहर करने के लिए। तो बेसिकली यहाँ क्या होता है, आर्टिफिशियल यहाँ पर एक ड्रॉट प्रोड्यूस किया जाता है, एक ड्रॉट प्रोड्यूस किया जाता है यहाँ पर आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल ड्रॉट प्रोड्यूस किया जाता है ताकि स्मोक को यहाँ से बाहर किया जा सके। तो इस तरीके से हमने समझा कि ये LOCOMOTIVE BOILER किस तरीके से वर्क करता है। अब हम इसमें देखेंगे कि इसकी थ्योरी कैसे नोट करना है, ताकि हमें, हमने समझ तो लिया इसे, लेकिन हमें इसकी थ्योरी को लिखना भी एग्जाम में होगा और एक ऐसा डायग्राम ड्रॉ करना होगा जो इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। तो मैं आपको वो भी प्रोवाइड करता हूं। अभी मैं आपको इसका थ्योरी भी प्रोवाइड कर दे रहा हूं। तो ये थ्योरेटिकल पोर्शन है जो मैंने अभी LOCOMOTIVE BOILER का वर्किंग आपको समझाया कि किस तरीके से तीन पार्ट्स की वर्किंग हमने समझा कि एक फायर बॉक्स का एरिया है, दूसरा शेल का एरिया है, तीसरा स्मोक बॉक्स का एरिया है। तो इस थ्योरेटिकल पोर्शन में आप पूरी तरीके से उसे नोट कर सकते हैं और समझ सकते हैं। तो आप लोग इसे नोट कर लीजिए भी। तो जैसा कि ये LOCOMOTIVE BOILER है, locomotive boilers were invented for getting steam to run a steam engine used in locomotives. These are fire tube type boilers. It has basically three parts, smoke box, shell and fire box. अब तीनों का यहाँ पर वर्क दिखाया गया है। Inside fire box the fuel यानी कोल लिया गया is burned over the grate, grate के ऊपर बर्निंग होगी। For feeding fuel the fire hole is used. Hot gases produced in the box are diverted by fire brick arc and entered into the fire tubes surrounded with water. तो ट्यूब के अंदर हॉट फ्लू गैसेस होंगी और ट्यूब के बाहर क्या होगा, वाटर होगा। Steam produce gets collected in a steam drum fitted on top of the shell. So जो अब वेट स्टीम की बात करते हैं, wet steam goes through inlet headers of superheater and after passing through tubes it returns to the outlet header of superheater and is taken out for steam engine. जैसे कि उसमें स्टीम इंजन में हमने उसे यूज भी किया। A very large door is provided at the end of the smoke box so as to facilitate cleaning and maintenance of complete boiler. तो जो लार्ज डोर प्रोवाइड किया गया उसके क्लीनिंग के लिए प्रोवाइड किया गया, इजिली क्लीनिंग हो सके। It is moving moving boiler, therefore its chimney is completely eliminated. For the burn gases यानी ड्रॉट प्रोड्यूस करना होगा, the exhaust steam coming from steam engine is being used.
Thus, it is an artificial draught used in this boiler for expelling burned gases. तो ये हो गया इसका थ्योरेटिकल पोर्शन। अब बात करें अगर कि इसका जो एग्जाम में हमें डायग्राम ड्रॉ करना है तो वो डायग्राम आपके सामने है, आप चाहें तो इसे भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस डायग्राम को आप देखिए। सो, ये आपके पास एक ड्राइंग है जिसे आपको ड्रॉ करना है अपने कॉपी पर, और इसे आप एग्जाम में ड्रॉ करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। सेम वैसा ही डायग्राम है, बस इसमें मैंने आपको यहाँ पर स्टीम इंजन नहीं बनाया। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसे तीन पार्ट में डिवाइड भी किया गया है, तीन शेल बने हुए हैं। एक शेल ये स्मोक बॉक्स हो गया, सबसे राइट में हो गया फायर बॉक्स, और बीच का एरिया ये है जो बैरल का एरिया दिख रहा है, इसे कहते हैं शेल का एरिया। तो इसे आप अपनी कॉपी में ड्रॉ कर लीजिए और इस तरीके से आप लोकोमो-, LOCOMOTIVE BOILER को पूरी तरीके से यहाँ पर रिप्रेजेंट किया जा सकता है।